Hello and welcome again dear friends, you are watching Phata Phat classes and this is Adil Rashid. JK geography का MOCK TEST है, है ना, 25 मार्क्स का MOCK TEST होने वाला है, इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 देख लीजिए। Which river is called as life line of Ganderbal? Life line of Ganderbal हम किस रिवर को बोलते हैं? जहलिम, चनाब, नीलम या सिंध रिवर? शाबाश, क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर बताओ कि लाइफ लाइन ऑफ गांदरबल कौन सा रिवर है। इसका जो सही जवाब है ना, दैट इज सिंध। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 2 देख लीजिए। Doda was carved out from which district? Doda किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था? शाबाश, 2006 में ये कार्व किए गए थे ना। तो बताइए कि जो डोडा है ये किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था, यानी कि ये किस डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया था? उधमपुर, डोडा, कारगिल या रियासी? शाबाश शाबाश, वेरी गुड। शाबाश नायरा, वेरी गुड। नसीर अहमद, सावन शर्मा, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 2 का जो सही ऑप्शन है ना वो है उधमपुर। ठीक है, उधमपुर इसका सही जवाब है। तो क्वेश्चन नंबर 3 मैं नीरज से करना चाहूंगा और शाहिद महमूद से करना चाहूंगा। ये बताइए which of the following is called mini Kashmir? Mini Kashmir किसको बोलते हैं? Which of the following is called mini Kashmir? किसको बोलते हैं मिनी कश्मीर? रियासी, पुंछ, डोडा या कुपवाड़ा से? नीरज, शाहिद महमूद आंसर दो जल्दी। शाबाश, क्वेश्चन नंबर 3 का जो सही ऑप्शन है दैट इज पुंछ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 देख लीजिए आप। जिया इस्लाम और नायरा से मैं ये क्वेश्चन करूंगा। जिया इस्लाम और Naira, which road links Kashmir valley with Poonch? Which road links Kashmir valley with Poonch? Priyahas, आप भी इस क्वेश्चन का आंसर दो जल्दी। क्वेश्चन नंबर 4 का answer, which road links Kashmir valley with Poonch? Jhelum valley cart road, Kolahi road, Mughal road या गुलमर्ग रोड? शाबाश, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 4 का जो सही जवाब है ना वो है मुगल रोड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 अब देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 देख लीजिए। Area of union territory of Jammu and Kashmir is, area of union territory of Jammu and Kashmir is. ये क्वेश्चन मैं सवन शर्मा, ऑफिशियल शर्मा और स्वीटी खोर से कर रहा हूं। सवन शर्मा, ऑफिशियल शर्मा और स्वीटी खोर आंसर दीजिए। Area of union territory of Jammu and Kashmir is, बताइए। शाबाश, देख लीजिए इसका जो सही जवाब है दैट इज 42241 स्क्वायर किलोमीटर, 42,241 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है union territory of Jammu and Kashmir का। तो क्वेश्चन नंबर 6 देख लीजिए आप। Rajouri was carved out from which district? Rajouri किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था? शाबाश, अमन जट, सुरेश संगम और श्रुति शर्मा, आप तीन मुझे ये आंस-, इसका आंसर दो। Rajouri was carved out from which district? Jammu, Udhampur, Ramban या पुंछ? शाबाश, क्वेश्चन नंबर 6 का जो सही जवाब है वो है, शाबाश जल्दी बताओ, दैट इज पुंछ। पुंछ से निकाला गया था राजौरी को, है ना। तो अब क्वेश्चन नंबर 7 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 7, रजनी शर्मा, महबूब अहमद और इमजे, आप मुझे इसका आंसर दो। क्वेश्चन नंबर 7 का, Ramban was carved out from which district? Ramban किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था? जम्मू, डोडा, रियासी या उधमपुर? क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर, शाबाश रजनी शर्मा, महबूब अहमद, इमजे, आप ये इसका आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर सात का जो सही जवाब है दैट इज डोडा। अब क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए, Reasi was carved out from which district? Reasi किस डिस्ट्रिक्ट से निकाला गया था? यहाँ पे तीन ही ऑप्शंस दिए गए हैं, तो तीन में से एक ही करेक्ट होगा। रियासी किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था? नोवेद अहमद, अंजुम स्केचिंग और खालिद हुसैन, आप मुझे इसका आंसर दो। खालिद हुसैन, अंजुम स्केचिंग और नोवेद अहमद, ये बताइए रियासी किस डिस्ट्रिक्ट से कार्व किया गया था? शाबाश। क्वेश्चन नंबर आठ का जो सही जवाब है दैट इज उधमपुर डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए, the northern command headquarters of Indian army is based in which district? Northern command headquarters of Indian army is based in which district? किस डिस्ट्रिक्ट में है? शाबाश बताइए। उधमपुर, कुपवाड़ा, जम्मू, लद्दाख। जिया इस्लाम, नायरा और प्रिया हंस, आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर प्रिया हंस, नायरा और जिया इस्लाम को मैं ये क्वेश्चन डाल रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो सही जवाब है दैट इज पार्ट ए उधमपुर, इसका सही जवाब है। अब क्वेश्चन नंबर दस देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दस, दीपक शर्मा, दीप्यांशु शर्मा, नसीर अहमद, दीपक कुमार, दिव्यांशु शर्मा और नसीर अहमद से मेरा क्वेश्चन नंबर टेन ये है, ये बताइए Samba is separated from Jammu district by, Samba is separated from, यहां पे फ्रॉम है, ठीक है, Samba is separated from Jammu district by Libby canal, Purmandal bridge, Romios canal या हिंडल ब्रिज। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर बताइए, शाबाश। क्वेश्चन नंबर दस का जो सही जवाब है दैट इज पार्ट बी पुरामंडल ब्रिज, इसका सही जवाब है, ठीक है। अब स्वीटी खोर, अमन जट और महबूब अहमद, क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर बताइए। Udhampur has been named after Udham Singh, Udar Singh, Parvasna Singh या राजा उधम सिंह, बताइए। शाबाश शाबाश, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो सही जवाब है दैट इज पार्ट डी, ठीक है, राजा उधम सिंह। राजा उधम सिंह कौन थे? Eldest son of, eldest son of Gulab Singh, Maharaja Gulab Singh का एल्डेस्ट सन कौन था? राजा उधम सिंह, उसके नाम पे उधमपुर इसका नाम रखा गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व मेरा है सुरेश संगम और स्वीटी खोर से। Question number twelve, hill streams that traverse through outer plains are called. Hill streams जो आउटर प्लेन से ट्रेवर्स होते हैं, जो आउटर प्लेन से फॉलो होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? कंडी, खदस, दुनस या अंदरवा। शाबाश। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही जवाब है दैट इज पार्ट बी, खद इसका सही जवाब है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन मेरा जो है दीपक शर्मा और अंजुम स्केचिंग और इम जैसे हैं वो मेरा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो बताइए the undulating slopes between Ravi and Chenab rivers are called. Undulating slopes between Ravi and Chenab are called Dunas, Khadas, Kandi या बीड़ा। शाबाश, मुझे लगता है बीड़ा है, आपका क्या आंसर है? शाबाश। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही जवाब है दैट इज कंडी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए, दिव्यांशु शर्मा, जिया इस्लाम, खालिद हुसैन, आपसे ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कर रहा हूं। In between Shivalik hills, in between Shivalik hills के बीच में क्या है? लॉन्गिट्यूडनल वैलीज होती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? दुनस बोलते हैं, कंडी बोलते हैं, लूना बोलते हैं, मुरी बोलते हैं। शाबाश। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो सही जवाब है दैट इज शाबाश, that is part D, sorry part A, Dunas इसका सही जवाब है, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर 15, नीरज, शाहिद महमूद, अंजुम स्केचिंग और कुलबीर सिंह, कुलबीर सिंह आप इसका आंसर बताओ। क्वेश्चन नंबर 15 का, Jammu Srinagar national highway has been carved out through, शाबाश, हिमाद्री, शिवालिक, मिडल हिमालयाज या नन ऑफ दीज। जो जम्मू श्रीनगर की जो नेशनल हाईवे है ना वो किससे कार्व की गई है? हिमाद्री यानी कि ग्रेटर हिमालय से, शिवालिक है ना यानी कि आउटर हिमालय से, मिडल हिमालय यानी कि मिडल हिमालय हम किनको बोलते हैं? लेसर हिमालय को, है ना, sorry these are foot hills, Shivaliks को फुट हिल्स को बोलते हैं, लेसर हिमालय से या none of these. Question number 15 का जो सही जवाब है that is part C, middle Himalaya जिसको हम बोलते हैं लेसर हिमालय से कार्व की गई है Jammu Srinagar national highway. Question number 16, शाबाश, क्वेश्चन नंबर 16 बताइए शाहिद महमूद साहब, sacred cave of Vaishno Devi lies in, sacred cave of Vaishno Devi lies in, Aman Jat आप इसका आंसर दो। Sacred cave of Vaishno Devi lies in middle Himalayas, lesser Himalayas, both and B, none of these. Question number 16 का जो सही जवाब है that is part C, both and B. क्यों? क्योंकि वैष्णो देवी मंदिर कहां पे? मिडल हिमालयाज में, मिडल हिमालयाज को लेसर हिमालय बोलते हैं, इसलिए इसका एंड बी सही जवाब है। तो क्वेश्चन नंबर 17, शाबाश, क्वेश्चन नंबर 17 श्रुति शर्मा बताइए, श्रुति शर्मा, नायरा और सुरेश संगम आप इसका आंसर बताओ। क्वेश्चन नंबर 17 का, Mansar and Surinsar lakes lie in, Mansar और सुरिनसर लेक जो है वो शिवालिक्स में है, लेसर हिमालयाज, ग्रेटर हिमालयाज या नन ऑफ दीज। शाबाश, क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही जवाब है वो है पार्ट ए, शिवालिक्स इसका सही जवाब है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 18 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 18, गौसिया जान, सुरेश संगम और नसीर अहमद और रजनी शर्मा जो है ना वो इस क्वेश्चन का मुझे आंसर देंगे। The only outlet for water is dash dash in Kashmir valley. Kashmir valley का वाटर का जो आउटलेट है ना यहाँ पे वो कौन है? शाबाश, the only outlet, only outlet यानी कि जो एक ही है, है ना, only outlet for water is dash dash in Kashmir valley. Bandipora George, Baramulla George, Kupwara George या नीलम जार्ज। शाबाश, जल्दी करो। क्वेश्चन नंबर 18 का जो सही जवाब है दैट इज बारामूला जार्ज, इसका सही जवाब है। ये किसने यहाँ पे कट डाला था? कश्यप ऋषि ने, है ना, याद है ना आपको, कश्यप ऋषि ने। तो क्वेश्चन नंबर 19 देख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर 19, सवन शर्मा आप बताइए, सवन शर्मा बताइए, सवन शर्मा, ऑफिशियल शर्मा और जो अंजुम स्केचिंग है वो इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। Longest range of middle Himalayas is Pir Panjal range, Mahabharata range, Zabarwan range या कुलाही रेंज। इनमें से लॉन्गेस्ट रेंज कौन है मिडल हिमालयाज का, या हम कहेंगे longest range of lesser Himalayas. शाबाश, क्वेश्चन नंबर 19, शाबाश, क्वेश्चन नंबर 19 का जो सही जवाब है वो है part A, that is Pir Panjal range, याद रखना, ठीक है। तो अब क्वेश्चन नंबर 20 देख लीजिए।
Kariwas are locally known as, कैरीवास को हम लोकली क्या बोलते हैं? शाबाश जल्दी बताइए, अमन जट और दीपांशु शर्मा जल्दी बताओ, कैरीवास को हम लोकली क्या बोलते हैं? शाठ, वुडर, थुद जमीन या नन ऑफ these, बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो सही जवाब है वो है पार्ट बी वुडर, इसका सही जवाब है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए, dash dash provide raw materials required for development of support goods, supports goods, furniture and wood artifacts. Mulberry, walnut, willow, इनमें से रॉ मटेरियल कौन प्रोवाइड करता है सपोर्ट्स गुड्स बनाने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए और वुड आर्टिफैक्ट्स बनाने के लिए? बताइए। शाबाश शाबाश जल्दी बताओ। सुरेश संगम, रजनी शर्मा और महबूब अहमद, आप इसका आंसर दो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शाबाश जल्दी जल्दी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो सही जवाब है that is part D, all of this इसका सही जवाब है। विलो भी, वालनट भी और मलबरी भी प्रोवाइड करता है रॉ मटेरियल इन चीजों के लिए। Question number twenty two, question number twenty two, the outer plains of J and K is locally known as, outer plains of Jammu and Kashmir are locally known as, उनको हम लोकली क्या बोलते हैं? शाबाश, बजवत, अंदरवाह, बोथ एंड बी, थजवत, हर एक इसका आंसर देगा। जितने भी इस वक्त यहाँ पे देख रहे हैं ना, इसका आंसर आप दो जल्दी, शाबाश, इसका आंसर दो जल्दी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो सही जवाब है that is part A as well as part B. क्यों? क्योंकि देख लीजिए outer plains of Jammu and Kashmir are known as Bajwat, Bajwat को ही हम अंदरवाह भी बोलते हैं, ठीक है ना। अंदरवाह और बजवत जो है ना ये सेम, इसका मतलब है पार्ट सी जो है बोथ एंड बी इसका सही जवाब है, ठीक है। यानी कि बजवत भी इनको ही बोलते हैं और अंदरवाह भी हम outer plains of Jammu and Kashmir को ही बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, शाबाश, इस क्वेश्चन का हर एक आंसर देगा जो इस वक्त वीडियो देख रहा है। The type of climate in Jammu region is, मैं वेट करूंगा आपके आंसर का। Type of climate in Jammu region is, बताइए टाइप ऑफ क्लाइमेट जो जम्मू रीजन में वो कौन सा है? शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी करो। देख लीजिए यहाँ, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हो ना, यहाँ पे एक ही ऑप्शन लिखा हुआ है, है ना, तो लेकिन यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिसिंग है, है ना। तो अगर आपको पता है तो आप जल्दी बताइए। ये ऑप्शन इसका रॉन्ग भी हो सकता है और राइट भी हो सकता है। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो सही जवाब है ना, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लीजिए, इसका जो सही जवाब है यहाँ पे जम्मू रीजन का अगर पूछा जाता है ना तो आप याद रखना सब ट्रॉपिकल, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये बताइए कश्मीर वैली में कौन सा क्लाइमेट है, कश्मीर वैली में कौन सा है, वहां पे है टेम्परेट। क्या है शाबाश? टेम्परेट, याद रखना कश्मीर वैली में है टेम्परेट, जम्मू रीजन में है सब ट्रॉपिकल। अब देख लीजिए, अब और एक अगर ऑप्शन में आपको होगा ना sub tropical to Arctic type, है ना, अगर ये क्वेश्चन होगा ना sub tropical to Arctic type है कहाँ पे, जम्मू, अगर आपसे पूछा जाएगा कि कश्मीर वैली में कौन सा क्लाइमेट है, अगर वहां पे ये ऑप्शन होगा ना तो आप इसको भी टिक कर सकते हो, ठीक है। आर्कटिक और टेम्परेट क्लाइमेट में उतनी ज्यादा फर्क नहीं है, इसलिए आप ये भी लिख सकते हो सब ट्रॉपिकल भी कुछ रीजन में है कश्मीर वैली में और आर्कटिक भी है, वरना यहाँ पे आपको टेम्परेट याद रखना है, कश्मीर वैली में टेम्परेट है, ठीक है। अब देख लीजिए अगर आपसे पूछा जाएगा ये बताइए जे एंड के में पूरे जम्मू एंड कश्मीर में कौन सा क्लाइमेट है, ठीक है। अगर आपके ऑप्शन में होगा ना moderately hot, moderately hot and wet, यानी कि यहाँ पे क्या होती है, ज़्यादा गर्मी भी उतना ही ज़्यादा उतनी सर्दी होती है, ना ही ज़्यादा उतनी गर्मी होती है ना, moderately hot and wet climate होता है हमारे जम्मू एंड कश्मीर का। तो अब क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, hot dry wind of we hot dry wind which blow in summer season in Jammu region is called. कल भी मैंने आपको पढ़ाया था ना वन लाइनर में, बताइए क्वेश्चन नंबर 24 का जो सही जवाब है दैट इज लू, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 25 लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, हाँ, monsoon begins to arrive in Jammu in which month, यानी कि मानसून सीजन जम्मू रीजन में कब स्टार्ट होता है, बताइए। ऑप्शन अगस्त, नवंबर, जून, अक्टूबर। क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही जवाब है दैट इज जून, ठीक है, जून इसका सही जवाब है। जून में क्या होता है, मानसून जो है वो शुरू होता है कहाँ पे, जम्मू रीजन में। हो गया। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट टॉप में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, thank you, thank you very much.